जो इस वक्त मुस्कुरा रहा है कभी उसे दर्द ने पाला होगा और जो इस वक्त चल रहा है उसके पैर में जरूर चाला होगा बिना महिनत के कोई भी चमग नहीं सकता जो दिया जल रहा है उसी से ही तो उजाला होगा तो आप इस वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से देखिएगा लास्ट में कोशन पूचोगो उसका अंसार आपको लिंक मिल जागे तो इस लिंक के क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों मैं आनेकेड़ी पर ही पढ़ाता हूं तो आप आनेकेड़ी में का लेनिंगे प्लेइस टोर से डाउनलोड करके उसमें ऑनलाइन ृस्टी पॉइंट सर्च करके हमाँ फॉलो कर सकते हैं मैं आपने अनेकेड़ी प्रोफाइल के लिंग इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स में भी दे दिया है तो इस लिंक पे डारेक्ट क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं और वहां पर बनाये गए वीडियोज बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं दोस्तों इस आप चैनल पर एसियन गेम्स में गोल्ड मिडल जितने वाले पहले भारती जेवलिन थ्रोवर कौन बन गये हैं तो एसियाई खेलों में गोल्ड यानि सौन पदक जितने वाले पहले भारती जेवलिन थ्रोवर बन गये हैं नीरत चोपड़ा यानी ऑप्सन भी राइट है देखे उस तो न नीरच चोपड़ा ACI खेलों में स्वण पदक इतने वाले पहले भारती जेवलिन थ्रोवर बन गये हैं आपको बता देख 20 वर्षी जूनियर विश्ट रिकार्ट धारक ने ACI गोल जितने के लिए 88.06 मीटर की दूरी तक भाला भेंका था कितनी दूरी तक 88.06 मीटर तो यह आपको याद रखना है आपको बता देख नीरा जीस वर्ष की शुरुआत में राष्ट मंडल खेलों में जेवलिन थ्रो में स्वण पदक जितने वाले भारती भी बने थे ठी से लेटेट साथी साथ आपको बता दे कि एसीन गेम 28 के लिए मेजवान साहर जो है वह इंडोनेसिया का जकारता और पॉलेंबैग ठीक यहां पर अभी चल रहा है गेम और भीन भीन काका और अतुंग यह एसीन गेम 28 का सुभंकार है इससे पहले कई बार आपको बता चुक पूरिया हुआ पहलबान बजरंग पूरिया उन्हों था को पॉर्शों की की फरीस्टाइल 65 किलो गर्म बर के सकुड़ाम बिल टेक्वान भूजों छखा एकिन बजरंग पूरिया है 26 में बजरंग पूर भरत करेंदो किय में अधोरको धार्पिव विनेश फोगाट ने भी जो है तो इंडोनेशिया मेठार में एसी आई खेलो में भारत को अपना दूसरा सौन पदग मिला है और इस बता दे कि इन्होंने जो है तो महिला कुस्ती में 50 किलो वर्ग के फ्रीस्टाइल में फाइनल में जापान की यूकी आई रिकॉर आया था और वह है एसी आई खेलो में सौन जितने वाली पहली भारती महिला पहलवान बन गई है तो यह भी बहुत इंपोर्टन कोशन है एसी आई खेलो में सौन जितने वाली पहली भारती महिला पहलवान कौन बन गई है तो यह बन गई विनेश फोगाट इन्होंने महिला कुस्त जिदने वाली पहली महिला भारती शूटर बन गई है इन्होंने जो तो 25 मीटर पिस्टल इस परधा जीती है ठीक है इसके साथ ही वह जिदने वाली पहली भारती मेला शूटर बन गई है यहां पर आपको बता दे कि एसन गेम से रिलेटर कोशन पूछे आते हैं इसके सुरुवात हुई थी ठीक है और इससे पहले जो एसन गेम से दोस्तों दोशार चाउदा को हुआ था इंचियों दक्षिड कोरिया में और अ आपको याद रखना है ठीक है तो एसी आई खेलो में इतने वाले भाती जैबलिंतरों बर कौन बन गए है तो बन गए नीरा चोपड़ा दोस्तों बात करें यहां पर इंडोनेसिया की दूराजधानी है यहां की जकारता और प्रेसिडेंट है इंडोनेसिया के बरतमान में जो को भी डेडो और जकारता में एक बहुत इंपोरटेंट संस्थान का मुख्याला है आसियान का जो हेटकौाटर है वो कहां पे है जकारता में ठीक है इंडोनेसिया के जकारता में तो एस्योशीएशन आप साओ्ध एस्ट एसे एन नेशंस असियान काWAY पूच लेता है ए एक्स्ट आसियान का सिखर समिलन होगा ओगा थाइलेंड में 2019 में 2019 का सिखर समिलन होगा थाइलेंड में तो यह आप समिट जरूर याद रखिए कि एक्जाम में पूछे जाते हैं ठीक है तो एसी आई खेलों में शोण पतक इदने वाले पहले भारती जैबलीन थ्रोबर कौन बन गये हैं यह बन गया दोस्तों नीरत चोपड़ा इसी तरह है मैं हर कोशन में एक सब्सक्राइब करता हूं तो वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा यह वीडियो अच्छा लागे तो सब्सक्राइब दोस्तों ऑप्सन भी रजात पदक ठीक है देखिए उस्तों विश्व के विश्व राइन की जो है तो पीवी सिंधू ने एसी आई खेलों में वैडमिंटन में महिला एकल फाइनल में विश्व नंबर एक ताई त्यूसी इंग को जो तो ताइवान की है य जो तो 1321-2121 की स्कोर से हार गई है और इस इवेंड में जो तो सायना नहवाल ने कान से पदक जीता है ठीक है तो पीवी सिंधू ने एसी आई खेलों में वैडमिंटन के लिए भारत के लिए कौन सा पदक जीता है यह जीता है राजत पदक आपको एसीन गेम से लेटे बह इसके लाँ आपको बता देक लिए पर आप्त करने वाली परत्रम महिला क chilli तो यह थिक करना मशोरी करना मलेशयोरी करना मलसilr प्रतम महिला एकल किताब जिदने वाली प्रतम महिला कौन थी वो थी पीवी सिंदू ठीक है तो यह आपको फेक्ट याद रखना है और और अलंपिक खेलों में भाग लेने वाली प्रतम महिला कौन थी मैरी लीला राओ जितने भी मैं मिश्लेनियस के कोश्चन आपको बता रहा हूं यह बहुत इंपोर्टेंट रहते हैं सेसी रेल्वेक जाम में विशेस कर पूछे जाते हैं तो आपको विल्कुल याद रखना है और रिवीजन जरूर करते चलना है ठीक रिवीजन करने से आपको चीज़े जो तो कंठस्त हो जाएंगी ठीक है चलिए तो पीवी शिंदु ने से खेलों बैडविंटेंट में भारत के लिए कौन सा पतक जीता है यह जीता है राजत पतक चलिए अगले कोशन के तरफ बढ़ते हैं नेक्स रोचान है केंद्र ने लखवार यमना बेशिक परिवजना के लिए कितने रा खवार बहुत देशी परिवजना के लिए निर्माण के लिए छह राज्यों के समझवता की अपने पस्ताक्षर की है और यह च्हाराज कौन से आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है यूपी है यूपी के सिम योग्या दितनात राजस्थान राजस्थान के सिम तुत्राखंड के लोहारी गाउं के पास 330.66 मिलियन क्यूबिक मीटर की लागत से जो तो लाइव इस्टोरेश चमता के साथ 204 मीटर उची परियुजना के निर्माड किया जाएगा परियुजना के कुल लागत कितनी है तो इसकी लागत है 3966.551 करोड रुपए ठीक है तो के सरकार ने लख लखवार यमना बेशिन परियुजना के लिए कितने राजज्योंक साथ सम्झापता ज्यापन पस्ताशर किये हैं यह कि यह छे राजज्योंक साथ चलिए अगला कोश्चन है हाली में जी ट्वेंटी डिजिटल एकोनॉमी मिनिस्ट्री मीटिंग कहां अजित पर और 65 % दुनिया के अवादी का प्रता है इताय्व और आपको पतादे कि 2008 में पहले इताओक शिकर समयलन वासिंग्टन डिसी अमेरिका माजद किया गया कहां पर आजिद किया गया है तो wantsington DC ये अमेरिका में ठीक है दूस्तों यहां पर अर्जंटीना से leg Matte question पूछे जाते है अध्यां में अर्जंटीना जो राज़धानी ओह यहां और यहां के जो राष्टपती है मर्शियो मैक्री और सियर ऑप बहुत इंबोडिन फ पूर्ट्स है अ manufacturing से लेट इस पूजा को यहां पर Cambam में और उस्ट्रित खहस के मैदान को Cambam peas कहते हैं चलिए लोस्तों बात कर जो जो हांसबर्ग दक्षिन अफ्रीका के तो अभी हाली में ब्रिक्स का शिकर समेलन जो तो आजित किया गया था ठीक है दसमा ब्रिक्स का शिकर समेलन समिट्स कहां पर आजित हुआ है दक्षिन अफ्रीका जो हांसबर्ग में या फैक्ट याद रखिएगा जापान की बात करें तो जापान के रासे निए टोक्यो और यहां के जो राष्टपती है सौरी प्राइमिस्टर है वो है शिंजो आवे ठीक है प्राइमिस्टर है शिंजो आवे तो यह आप याद कि वित्ती सेवा विभाग की रिपोर्ट ने इसे डिजिटल लेंदेन के संदर में राज के सौमित वाले नंबर एक बैंक के रूमें रेट किया है। आपको बता देक नीरव मोधी घोटाले वाले बैंक को डिजिटल प्रदर्शन के लिए भारत के सही बैंकों में छटे बैंक के रूमें रेट किया गया है। जीट ही है। दयाल सिंग में जीट ही है, पे-णबी बैंक के फाउंडर थे, वरतमान, M.D. और CEO है सुनील महता, कौन है? पे-णबी बैंक के बरतमान, M.D. और CEO सुनील महता, ठीक है? वहीं बात करें तो यहाँ पर इलहाबाद बैंक की इसकी स्थाबना हुई थी 1865 में संजीव मिस्तित है, और इसको जो वरतमान CEO है इलहाबाद के हुए हैं, दीन बंधु महापात्रा, इलहाबाद बैंक के वरतमान CEO और M.D. कौन है, दीन बंधु महापात्रा, और बात करें हैं, हाँ पर SBI की तो SBI की स्थाबना हुई थी एक जुलाई 1905 को वरतमान चेर्मन है रजनीष कुमार है मुंबई में, ठीक है, वहीं बात करें, एक्सीस बैंक की तो SBI की स्थाबना थी इस थी 1993 में, मुख्याला है इसका मुंबई में, सिखा सर्वा वरतमान CEO हैं, और चेर्मन है एक्सीस बैंक के वरतमान CEO को ने संजीव मिस्तरा, यहाँ पर मैं जितने भ बैंक को डिश्टल लेंदेन में शीर्स रैंक दी गई है इसका राइड एंसर ऑप्सन सी पी एंबी बैंक चलिए अगले कोशन के तरह बढ़ते हैं अगला कोशन है ग्लोबल फाइनेंस मेगजीन द्वारा दुनिया का सर्वसेस्ट बैंक किसे नामित किया गया है इसका राइड एंसर ऑप्सन भी डी वी एस बैंक को देखे उस तो डी वी एस बैंक को ग्लोबल फाइनेंस मेगजीन द्वारा दुनिया के सर्वसेस्ट बैंक करूब में नामित किया गय और आपको उता दे कि पीऊष गुपता डीवीस के मुख्य कारिकार यादिकार यानि वर्तमान में CEO कौन है वह है पीऊष गुपता इसका है इसका है इसका है डीवीस बैंक का सिंगापूर में अशियन डव्लामेंट बैंक की इसी स्थाबना उइए इस दिसमबर 1966 को कब हो इती एडीवी की स्थाबना 19 दिसमबर 1966 को इसका मुख्याल है मनीला में और आपको ओता दे कि वर्तमान इसके चेर्मैन है ताकि हिको नाकाओ बर्तमान में एसीन डव्लामेंट बैंक के जो है तो बिश्व बैंक की प्रेशिडेंट है और इसका उद्देश से सदस्राष्टों के पुनर निर्माड और विकास कारेयों के लिए रिड़ दे कर पूंजी की विवस्था करना तो ग्लोबल फाइनस मैगजीन द्वारा दुनिया का सर्वसेस्ट बैंक किसे नामित किया गया है इसका राइट एंसर दोस्तों ऑप्सन भी DBS बैंक ठीक है चलिए अगला कोशन दोस्तों कौन सा देश 2019 CCI यूथ और जूनियर वेड लिपनिंग चेंबेंसिप की मेजबानी करेगा इसका राइट एंसर दोस्तों ऑप्सन C दक्षिन कोरिया ठीक है दक्षिन कोरिया जो तो इसका मुख्याला है बेंगलूरू करनाटक में तो बरतमान अध्यक्स इस रो के आप याद रखिए कि बहुत इंपोर्डेंट है डाक्टर के सिवान और इसका मुख्याला है बेंगलूरू करनाटका में चली अब देख लेते हैं कल का एंसर कले मैंने कोशन पूछा था डी आर डी यानी रक्षा अंसंधाने में विकास संक्टन के नया अध्यक शुरू में किसे निपकिया गया है राइट एंसर था ऑप्सन डी जी सतीस रेड डी को सभी लोगों ने राइट एंसर दिया था आपको जरूर पतागों नहीं देखिए जरूर देख लिए बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है प्लीज कमेंट जरूर करिएगा साथ यह वीडियो पसंद आद लाइक करके जाईएगा इससे प्लीज शेयर कर दिए अपने दोस्तों साथ ताकि उनकी हो सके और आप हमारे फे पर वीडियो बनाया था कल मैं तो आपको यहां पर प्ले होगी जरूर देख लिजिए को बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है चलिए मिलते नेक्स टूडियो क साथ थैंक्यू